देश में प्याज की कीमतों में जबरदस्त उछाल आया है। देश की सबसे बड़ी प्याज मंडी लासलगांव कृषि उत्पाद बाजार समिति में बुधवार को प्याज की औसत थोक कीमत पाँच हजार छह सौ छप्पन रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गई, जो पिछले पाँच वर्षों में सबसे अधिक है। आखिरी बार 10 दिसंबर 2019 को प्याज की कीमतें इस स्तर पर थीं। बुधवार को लासलगांव पीएमसी में प्याज की न्यूनतम और अधिकतम थोक कीमत क्रमशः तीन हजार नौ सौ इक्यावन रुपये और पाँच हजार छह सौ छप्पन रुपये प्रति क्विंटल दर्ज की गई। सोमवार को लासलगांव में प्याज की औसत थोक कीमत चार हजार सात सौ सत्तर रुपये प्रति क्विंटल थी। लासलगांव कृषि उत्पाद बाजार समिति अधिकारियों का कहना है कि मांग की तुलना में प्याज की आवक में भारी कमी आई है, जिससे कीमतों में उछाल देखने को मिल रहा है। आमतौर पर लासलगांव मंडी में रोजाना करीब पंद्रह हजार क्विंटल प्याज की आवक होती थी, लेकिन अब यह घटकर मात्र तीन हजार क्विंटल रह गई है। गर्मियों की पुरानी फसल की आवक लगभग समाप्त हो चुकी है, जबकि खरीफ प्याज की नई फसल की आवक अभी शुरू नहीं हुई है। इससे बाजार में प्याज की उपलब्धता प्रभावित हुई है। जिले में अक्टूबर के दूसरे सप्ताह में हुई भारी बारिश ने खरीफ प्याज की फसल को काफी नुकसान पहुंचाया है, जिससे प्याज की आवक पर भी असर पड़ा है। पिछले महीने हुई भारी बारिश के कारण खरीफ प्याज की फसल को व्यापक नुकसान पहुंचा है। जिले में नए खरीफ प्याज की आवक अगले महीने के मध्य तक शुरू होने की उम्मीद है। बचे हुए प्याज की गुणवत्ता भी बारिश के कारण प्रभावित हुई है। बाजार समिति अधिकारियों के अनुसार बाजार में प्याज की आवक को सामान्य स्थिति में आने में अभी एक महीने का समय लगेगा। प्याज व्यापारियों के अनुसार गर्मियों के दौरान मार्च और अप्रैल में काटे गए प्याज का किसान भंडारण करते हैं, क्योंकि इसकी शेल्फ लाइफ करीब छह महीने होती है। लेकिन अब गर्मियों के प्याज का भंडार लगभग समाप्त हो चुका है और किसानों के पास बहुत कम मात्रा में प्याज बचा है। मांग की तुलना में सप्लाई में गिरावट से लासलगांव में औसत थोक प्याज कीमतों में 50 परसेंट की वृद्धि हुई है। पिछले ढाई महीनों में कीमतें तीन हजार छह सौ रुपये प्रति क्विंटल से बढ़कर अब पाँच हजार चार सौ रुपये प्रति क्विंटल हो गई हैं। बुधवार को लासलगांव पीएमसी में प्याज की न्यूनतम और अधिकतम थोक कीमत तीन हजार नौ सौ इक्यावन रुपये और पाँच हजार छह सौ छप्पन रुपये प्रति क्विंटल दर्ज की गई। लगभग तीन हजार क्विंटल प्याज की नीलामी हुई, जिससे यह साफ है कि मांग और सप्लाई में असंतुलन के चलते प्याज की कीमतें निकट भविष्य में और बढ़ सकती हैं। Bureau report, Market Times TV.